Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 24 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से और इसमें हम फिर से एक बार पाठ नादान दोस्त को जारी रखेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त के बारे में पढ़ा और जाना कि केशव और श्यामा के घर की कार्निस पर एक चिड़िया ने अंडे दिए हैं। उनके अंडों को देखकर दोनों उनकी देखभाल में जुट जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि दोनों बच्चे चिड़िया के लिए कैसे कैसे और क्या-क्या काम करते हैं। श्यामा दोनों हाथों से स्टूल पकड़े हुए खड़ी हुई थी। स्टूल की चारों टांगे बराबर ना होने के कारण जिस तरफ दबाव, ज्यादा दबाव स्टूल पर आता था, वो जरा सा हिल जाता था। उस वक्त केशव को कितनी तकलीफ उठानी पड़ती थी यह उसी का दिल जानता था। दोनों हाथों से कार्निस पकड़ लेता और श्यामा को दबी आवाज से डांटता, अच्छी तरह पकड़ वरना उतरकर बहुत मारूंगा। मगर बेचारी श्यामा का दिल तो ऊपर कार्निस पर था। बार बार उसका ध्यान उधर चला जाता और हाथ ढीले पड़ जाते। केशव ने ज्यों ही कार्निस पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियां उड़ गईं। केशव ने देखा कार्निस पर थोड़े तिनके बिछे हुए हैं और उन पर तीन अंडे पड़े हैं। जैसे घोंसले उसने पेड़ों पर देखे थे ना, वैसे कोई घोंसला नहीं है। श्यामा ने नीचे से पूछा, के बच्चे हैं भैया? केशव, तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। श्यामा, जरा हमें दिखा दो भैया, कितने बड़े हैं? केशव, दिखा दूंगा, पहले जरा चिथड़े ले आ, नीचे बिछा दूं, बेचारे अंडे तिनकों पर पड़े हैं। तो आपने देखा कि इतने वो नादान बच्चे हैं कि उनको, उनके मन में ऐसा कुछ है ही नहीं कि भाई हम उनको नुकसान पहुंचाएंगे, क्या करेंगे, बल्कि उनको तो यही लग रहा है कि वो तिनके पे पड़े हैं ना अंडे, तो उनको कुछ मुश्किल हो रही होगी, कुछ हो रहा होगा, भाई उनके नीचे हम, अ, कपड़े के टुकड़े बिछा दें ताकि उनके ऊपर अंडे रख दें और उनको आराम मिले। लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि जब वो अगर हाथ लगाएंगे तो फिर चिड़िया कभी भी उन अंडों को नहीं छूती है और बल्कि उन्हें फोड़ देती है। लेकिन वो तो ठहरे नादान बच्चे। चलिए अब बहुत आसान से प्रश्नोत्तर हम करने की कोशिश करते हैं।
तो पहला प्रश्न है कि श्यामा के पकड़ने के बावजूद भी स्टूल क्यों हिल जाता था? देखिए, स्टूल चारों टांगे बराबर ना होने के कारण जिस तरफ ज़्यादा दबाव पाता था वो ज़रा सा हिल जाता था, है ना, इसी कारण ही ऐसा होता था। फिर प्रश्न नंबर दो, अच्छी तरह पकड़ वरना उतरकर बहुत मारूंगा, किसने किसको कहा? तो ये तो केशव ने श्यामा से कहा था। कहा था या नहीं कहा था? फिर प्रश्न नंबर तीन, कार्निस पर कितनी चिड़िया थी? तीन, दो, एक या चार चिड़िया? कितनी चिड़िया थी? बिल्कुल सही, दो चिड़िया। फिर प्रश्न नंबर चार, कै बच्चे हैं भैया में कै का क्या अर्थ है? कई, कोई, कितने या फिर कौन से? आप में से कई लोग, कईयों की भाषा ऐसी हो सकती है जिसमें वो कै यानी कितने के लिए वो बोलते हैं कि कै है, मतलब कितने हैं। तो उत्तर है ग, कितने। अब गतिविधि। गतिविधि है गद्यांश में आए सभी संज्ञा शब्दों को छांटकर लिखिए। तो देखिए, मुझे तो यही नजर आ रहे हैं, आप, मुझे पता है आपको कुछ और भी संज्ञा के शब्द मिल सकते हैं, आप उन्हें भी लिखेंगे। जैसे केशव नाम है, श्यामा नाम है, स्टूल वस्तु का नाम है, कार्निस जगह का नाम है, चिड़िया एक पक्षी का नाम, अंडे बिल्कुल ये भी संज्ञा है, घोंसला ये भी एक वस्तु है। तो इस तरह से ये तो हुए संज्ञा के शब्द। अगर आपको और नज़र आ रहे हैं संज्ञा के शब्द, आप इनमें और उनको मिलाकर लिखिएगा। और टेलीग्राम ऐप पर आप हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए और सारे वीडियोस के लिंक आपको एक साथ मिल जाएंगे। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है ना, तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, अभी लाइक का बटन दबा दीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। लेकिन याद रखिएगा, कोविड से बचने के लिए, कोरोना वायरस से बचने के लिए घर से बाहर निकलते समय मास्क जरूर लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण ज़रूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।